Hello students, good morning and welcome you all. तो हम पढ़ रहे हैं आपका जो चैप्टर है food we eat. Last time हमने पढ़ा था कि जो हम हैं डिफरेंट काइंड्स ऑफ फूड्स खाते हैं वो हमें प्लांट्स और एनिमल्स से मिलता है। आज आगे देखेंगे हम चैप्टर में क्या है। देखिए अब है वाटर के बारे में। वाटर, पानी। We drink water every day. हम क्या करते हैं? वी ड्रिंक वाटर, हम पानी पीते हैं एवरी डे, हर दिन। Water has a very important role in our life. जो वाटर है, जो पानी है, हैज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है इसका किस पे, हमारी लाइफ में, हमारी ज़िंदगी में जो है वाटर का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। Our body contains about 50 to 70 percent water. तो देखें हमारा जो शरीर है कंटेन्स कितना होता है पानी हमारे शरीर में, 50 to 70 percent. Water is also present in our food items. जो वाटर है, जो पानी है, वो कहाँ होता है प्रेजेंट, किसमें पाया जाता है पानी? इन आवर फूड आइटम, जो हमारी खाने की चीज़ें हैं उनमें भी क्या होता है, वाटर। सो ये था वाटर के बारे में। Next is milk. Milk is a complete food. जो दूध है हमारा वो एक तरह से क्या है, देखिए वो अपने आप में एक कंप्लीट फूड है, पूरा एक वो खाना है। Milk is good for growing children. Milk किसके लिए अच्छा है देखिए, फॉर ग्रोइंग चिल्ड्रन, जो ग्रो कर रहे हैं बच्चे, जो बढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए क्या है, मिल्क जो है वो बहुत अच्छा होता है। Children should drink milk regularly. जो बच्चे होते हैं they should drink milk regularly, उनको क्या है रेगुलरली जो है प्रॉपरली जो है हर दिन जो है दूध वो पीना चाहिए, लगातार जो है मिल्क का दूध का सेवन करना चाहिए। We make many food items from milk. हम जो है क्या करते हैं देखिए, मेक मैनी फूड आइटम, बहुत सारी जो खाने की जो चीज़ें हैं वो हम किससे बनाते हैं, मिल्क से, दूध से। देखें कौन कौन सी फूड आइटम है, सच एज कौन कौन सी है, देखें कर्ड हो गया आपका, चीज़, बटर, घी, आइसक्रीम एटसेट्रा। तो ये सारी चीज़ें देखें आप, दही हो गया आपका, चीज़ हो गया, बटर हो गया, घी, ये सारी चीज़ें किससे बनती हैं, ये मिल्क से बनती हैं।
नेक्स्ट देखें कुकिंग फ़ूड पका हुआ खाना या खाने को पकाना। देखिए इसमें क्या बता रहा है cooking makes the food soft as well as tasty. जो पका हुआ खाना होता है या जो खाना हम जो पकाते हैं, पकाने से खाना कैसा होता है देखिए कुकिंग मेक्स द फ़ूड वो सॉफ्ट हो जाता है, मुलायम और टेस्टी भी होता है। We eat both cooked and raw food. हम क्या करते हैं देखें, दोनों तरह का खाना खाते हैं, कुक्ड पकाया हुआ भी और रॉ फ़ूड कच्चा भोजन भी, फ़ूड भी। Most of the fruits are eaten raw. Most of the fruits जो है देखिए, जो ज़्यादातर जो फल हैं उन्हें हम कैसे खाते हैं, ईटन रॉ, वैसे कच्चा ही उनको हम वैसे खा लेते हैं जैसे वो होते हैं। A few vegetables can be eaten raw. कुछ एक जो सब्जियाँ हैं हमारे पास उन्हें भी हम कैसे खाते हैं, कच्चा ही खाते हैं। We must eat vegetables like cucumbers, tomatoes, carrot, radish, onion and some leafy vegetables raw. तो देखिए ये सारी चीज़ें जो हमारे पास दी है, ये कुछ वेजिटेबल्स हैं। कुकम्बर हो गया आपका, tomatoes, carrot, redness sorry radishes, onions, ये जो है और कुछ जो लीफी वेजिटेबल है, पत्तेदार सब्जियां, उन्हें हम कच्चा ही खा सकते हैं या हमें उन्हें खाना चाहिए। Vegetables and fruits keep our body healthy. जो सब्जियां हैं और जो फल हैं वो क्या करते हैं, कीप our body healthy, हमारे शरीर को वो स्वस्थ रखते हैं। All vegetables must be washed very well before they are eaten, either cooked or raw. देखें क्या बोल रहा है ये, all vegetables must be washed, सारी जो सब्जियां उनको धोना चाहिए, वेरी वेल बहुत अच्छे से, बिफोर they are eaten, खाने से पहले। खाने से पहले क्या करना चाहिए हमें, जो सब्जियां उनको अच्छे से धोना चाहिए, फिर चाहे हम उनको पका के खाएं या चाहे उन्हें कच्चा खाएं, तो उससे पहले क्या करना चाहिए, हमें उनको धोना चाहिए। Washing removes the dirt and germs that it may be carrying.
धोने से क्या होगा देखिए रिमूव्स क्या हट जाएगा इससे? डर्ट जो उसमें जो डर्ट लगा होगा, जो डस्ट लगा होगा और जो जर्म्स है उसमें कीटाणु होंगे, वो क्या है, वो रिमूव हो जाएँगे। जो सब्जियों के साथ या फलों के साथ जो डर्ट लगी होगी, जो गंद लगी होगी और जो कीड़े मकोड़े होंगे उसमें, वो मर जाएँगे या वो निकल जाएँगे धोने से। नेक्स्ट, बैलेंस्ड डाइट। देखिए क्या होता है, संतुलित जो डाइट है, आहार। A balanced diet has all the types of food items in the right quantity. जो हमारी जो बैलेंस्ड डाइट है उसमें क्या होता है देखिए, all the types of food item, सभी तरह की जो फूड आइटम है इन राइट क्वांटिटी, पर्याप्त मात्रा में या उचित मात्रा में वो उसमें होती है। तो बैलेंस डाइट क्या हुई आपके पास, जिस फूड में क्या होता है हमारे पास, ये वो फूड है जिसमें सारी फूड आइटम्स क्या होंगी, राइट क्वांटिटी में होंगी, उचित मात्रा में। तो ये था आपका चैप्टर। चलिए इसका अब क्विक रिवीजन करते हैं। देखिए क्या बोल रहा है ये, रिवाइज करते हैं कि हमने क्या क्या पढ़ा इस चैप्टर में। Food gives us energy, if we have energy we can work well. हमने पढ़ा कि जो फूड है, जो भोजन है, वो हमें एनर्जी देता है और यदि हमारे पास एनर्जी है तो हम काम भी अच्छे से कर सकते हैं। We can work well. Food helps us grow well. जो खाना है वो हमारी किसमें सहायता करते करता है, बढ़ने में, बड़ा होने में। Food helps us to fight diseases. देखिए और किसमें हेल्प करता है फूड, फाइट डिजीजेस, बीमारियों से लड़ने में भी हेल्प करता है। Our food item consist of body building food, energy giving food and protective food. हमारा जो फूड है उसमें क्या क्या होता है देखिए, बॉडी बिल्डिंग फूड भी होता है उसमें, एनर्जी गिविंग फूड भी होता है और प्रोटेक्टिव फूड भी होता है। We get food from plants and animals. हमें जो फूड है वो कहाँ से मिलता है देखें, प्लांट और एनिमल से। Water is an essential part of our food. जो पानी है वो क्या है देखिए, एसेंशियल पार्ट, ज़रूरी हिस्सा है वो किसका, हमारे फूड का, our food. Cooking makes the food soft and tasty. पकाने से जो है वो फूड है वो कैसा होता है, सॉफ्ट भी होता है वो और टेस्टी भी होता है। मोस्ट ऑफ द फ्रूट्स, ज़्यादातर जो फल हैं, एंड सम वेजिटेबल्स, कुछ जो सब्जियां हैं, आर ईटन रॉ. इनको हम कैसे खाते हैं, जो ज़्यादातर जो फल है या कुछ जो सब्जियां हैं उनको हम रॉ ही खाते हैं, कच्चा ही खाते हैं। So this is your chapter. Now you have to read the chapter properly and understand and also remember the various kinds of food items and their sources. Thank you.